हेलो एव्रिवन तो भाई आज मैं अपने इस फाइनली चैप्टर को कंप्लीट करने वाला हूं जिसकी बहुत टाइम से रिक्वेस्ट चोरी है कि इस वीडियो को इस चैप्टर को कंप्लीट कर दो तो हम दा एनिमी स्टार्ट करने वाले हैं आज अपना जो की लिखा है हमार परल सी बकने तो भई मैं एक चीज बता दू यह चैप्टर हद से जादा असान है लैंगुज बहुत इस चैप्टर की कुछ टफ नहीं है इस चैप्टर में बस इसका टफ इसके साथ दिक्कत क्या है बहुत लेंदी चैप्टर आपकी लिटरेचर का सबसे लंबा चैप्ट बट टेंशन ही यार चैप्टर इजी है हम मज़ेस इसको कर देंगे चैप्टर इंटरस्टिंग भी बहुत जादा है यह बट चलो भई अब फटा वर्ट से स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को यह जो स्चोरी है यह हमारे प्रलोग है उसमें भी यही बता लखा है कि यह स ऊप्टर में पूरा देखेंगे एक्जाक्ट डॉक्टर सद होकी इनका नाम है ऐट्य सदा होकी नाम है तो Dr. सदा होकी house was built on a spot of the Japanese coast तो coast क्या होता है भई coast वैसे कुछ ऐसा होता है बना beach अगर आप देखो ना तो इससे देखने में आपको लगर आओगा यह beach होता है हलाकि coast और beach में बहुत फरक होता है but हम यहाँ पे chapter के context में coast और beach को सेम मान के चलते हैं, confusion नहीं create करते हैं, अगर आपको जानना है तो Google से कर लो, different search पर कोई important नहीं है इतना, तो Dr. Sadao का जो घर है, वो Japanese coast के पास बना हुआ है, where as a little boy he had often played, मतलब वहां पे वो बच्पन से वो वहीं रह रहे हैं, coast के पास, Japanese coast के पास, और बच्पन में वो वही कहला करते थे, the low square stone house was set up upon rocks well above a narrow beach, तो उनका जो घर था, वो square घर था, जो stone, stone house का क्या मतलब हुआ, मतलब उनका घर जो है, वो थोड़ा stone work उसमें जादा था, तो was built upon rocks well above narrow beach, तो जो उनका घर था, वो कई सारे पत्थर, मतलब जो beach था, beach से narrow beach, narrow beach यहां पे जैसे हम फोटो मे देख भी सकते हैं, यह beach ऐसा नहीं है, बहुत लंबा सीधा सीधा जा रहा है, यह एक यहां पे cut है, यहां पे घूम रहा है, तो narrow beach पे, उनका काफी थोड़ा आगे जाके, पत्थरों के उपर लगा बनावाता घर, क्यों, क्योंकि भाई, अगर beach के पास यह वेव जाती है, यह flood जा जा जा, तो उनका घर ना डूब जा, इस चक्कर में, उनका stones के उपर बनावाता घर, और beach से थोड़ा आगे जाके था, that was outline with bent pines, और उनके जो भाई वहाँ पे घर था, उसके आसपास bent pines थे, bent pines एक तरीके के पेड़ होते हैं, तो वहाँ beach में, उनके घर के जैसे आप इस photo में भी देख सकते हो, यह trees हैं, हलाकि pine tree थोड़ा ऐसा नहीं देखता, थोड़ा अलग देखता है, but matter नहीं करता, ऐसे वहाँ पे trees भी थे, और आप जैसे यहाँ देख सकते हो, beach में आपे पत्थर भी हैं, अभी आपको पता नहीं चलेगा, बट हाँ आपकरों की बाते होती हैं, तो जो beach था, उसके आसपस bent pines थे, घर के आसपस थे, as a boy, so thou had climbed the pines, तो बचपन के अब उसकी कहानी बताई गए कि बचपन में वो इन pine trees को चड़ा करते थे, supporting himself on his bare feet, अपने bare feet के through, bare feet, मतलब नंगे पैर, as he had seen men do in the south seas when they climbed for coconut, वो ऐसे ही करता थ मतलब जैसे वो नंगे पैर चड़ता था pine trees पे, वो उसने वहाँ से सीखा था, जब वो south seas में गया था, south seas again जपान में एक जगे है, वहाँ पे बचपन में जब वो जाता था और देखता था कि लोग चड़ते है, coconuts तोड़ने के लिए, वो उनी की तरह pines पे चड़ा करता था बचपन में, his father had taken him often to the island of those seas and never had failed to say to the little brave boy at his side, मतलब उसके जो अगे इन बचपन के बाद करी गए सदाओ के, तो इस बचपन में जब उनके पापा उन्हें लेके जाते थे, south seas के island में और जब वो never had he failed to say the little brave boy at his side, और वो हमेशा वो अपने उस छोटे बच्चे को, अप ले जाके, little brave boy, मतलब यहां पर यह भी दिखाएगे कि सदाओ बचपन से ही काफी brave इनसान था, those island yonder, क्या कहते थे सदाओ के पापा उन्हें, कि those island yonder, yonder का क्या मतलब होता है, यह पुराना style होता है, English का yonder का मतलब simple होता है, there, they are the stepping stones to the future for Japan, वो क्या कहते थे सदाओ के, वो island देख रहे हो, south seas में जब उनके पापा उसे लेके जाये करते थे, वो उन्हें कहते थे कि वो island वहाँ देख रहे हो, वो जपान के लिए stepping stones है, मतलब उन island पे हम इतनी progress करेंगे कि हमारा जो country हमारा देश है, वो बहुत बड़ी power बनेगा, where shall we step from them, सदाओ had asked seriously, और जब वो पूछा करता था पापा से, कि पापा वहाँ से हम कहां पहुचेंगे, मतलब क्या होगा उन पे, who knows, उसके पापा रिप्लाय करते थे, क्या पता, his father had answered, who can limit our future, it depends on what we make it, बहुत प्यारी lines बोली हैं उसके पापा ने, और यहीं पे हमें सदाओ कि अब bringing भी दिखती है, उसके को करेगा इंसान, वो depend करता है, हम क्या बनाएंगे उसको, तो again, उन्होंने बहुत एक deep इंसान थे और अभी हम इनके बारे में और भी बढ़ेंगे, सदाओ had taken this into his mind, as he did everything his father said, और सदाओ ने इस बात को island के बारे में, और यह बारे में कि एक इंसान को कोई limit नहीं होती, इस father who had never joked, और played with him, और उसके पापा, जो उनके साथ कभी मजाक नहीं करते थे, सदाओ के साथ, कभी खेला नहीं करते थे, but who spent infinite pains upon him, who was his only son, पर उसके पापा ने अपने बेटे के लिए, जैसे करते हैं, पिता बहुत लोगों के, हम लोगों के, कुछ exceptions होते हैं, वो उन्होंने अपने बहुत pain लिया, अपने बच्चे के लिए, और कोई गुझाईश नहीं छोड़ी उनके लिए, सदाओ knew that his education was his father's chief concern, और सदाओ को पता था, कि उसके पापा का सिरफ एक concern है सदाओ को लेके, कि उसकी पढ़ाई अच्छी हो, और वो पढ़े अच्छे से, for this reason, he had been sent at 22 to America, to learn all that he could learn of surgery and medicine, और इसी वज़े से, उसके पापा, उसे 22 साल की उमर में, 20 साल की उमर में, अमेरिका भेद देते हैं, surgery और medicines के बारे में, सीखने के लिए, he had come back at 30, and before his father died, he had seen सदाओ become famous, not only as a surgeon, but as a scientist, वो 30 साल की उमर में, वाफिस आ गये थे, सदाओ अमेरिका से, और उनक पापा ने गुजरने से पहले, अपनी death से पहले सदाओ को सिरफ as a successful surgeon बनते में नहीं देखा, उन्होंने सदाओ को as a scientist भी देखा, scientist क्यों, because he was perfecting a discovery, which would render wounds entirely clean, क्योंकि सदाओ एक तरीके की discovery कर रहा था, एक medicine मना रहा था, render का क्या मतलब होता है, कर देना, मतलब, और wounds का क्य clean कर दे, मतलब, बिल्कुल जखमों को साफ कर दे, बहुत जल्दी heal कर दे, he had not been sent abroad with the troops, और सदाओ को troops के साथ बहार नहीं भेजा गया, अब मैं आपको इस chapter का थोड़ा context बता दूँ, देखो, ये chapter लिखा गया है, जब world war 2 चल रही थी, world war 2 का लिखा वही chapter है, और world war 2 में अ सुनी है, वो world war 2 में अमेरिका ने जपैन पर करी थी, और उसी दोरान, उस bombing के बाद world war 2 end हुई थी, तो अभी ये यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं, कि सदाओ को troops के साथ, रण भूर्भी पर नहीं भेजा गया था, क्यों क्योंकि भाई, वो doctor तो था ही, अब doctors को भेजा ही ज़्यादा था, troops के साथ, लड़ाई की, बैदान में की भाई, अगर कोई soldier घायल वो, उसको स्टीक करने के लिए, पर इसी वज़े से, क्योंकि वो एक scientific discovery कर रहा था, उसको यहीं पर रहने दिया, उसको troops के साथ नहीं भेजा गया, also he knew there was some slight danger, that the old general might need an operation for a condition, for which he was now being treated medically, और एक और reason क्या था, उसे troops के साथ ना भेजने का लड़ाई में, क्योंकि जो old general है, अभी हम आगे पढ़ेंगे भी general के बारे में, जो old general था, वो बंदा medically, उसको बहुत दिक्कत चल रही थी, आगे हम पढ़ेंगे भी, उसे strokes तक आते हैं, उसको बहुत दिक्कत चल रही थी, और उसके operation के लिए, शायद उसे operation की जुरूत पड़े, इस वज़े से सदाओ को रोक लिया गया था, थाकि वो general को ठीक कर सके, and for this possibility, सदाओ was kept in Japan, और इन reasons की वेज़े से, सदाओ को जपान में रखा गया, clouds were rising from the ocean now, अब हम सदाओ के पास से निकल के, अब हम जो present अभी क्या हो रहा है, उस पे आ गए है, तो सदाओ खड़ा हुआ है, और clouds जो है, वो ocean से बहार आ रहे हैं, मतलब अब थोड़े बादा लाने लग गए, the unexpected warmth of the past few days had at night drawn heavy fog from cold waves, कुछ दिनों की unexpected गर्मी की वज़े से, क्या हुआ कि रात को बहुत heavy fog होने लग गई, cold waves, मतलब थंडी हवाएं बहुत सारी fog लेके आ रही थी, कहां पे सदाओ के घर के पास, वहां बीच पे, और यार यहां पे एक थोड़ी geographical चीज है, कि beaches के पास थंडी हवाएं चलती हैं, और वो थंडी हवाएं दुंद ले आती हैं बहुत जादा, सदाओ watched miss hide outlines of little island near the shore, and then come creeping up the beach below the house beneath, अब होता क्या है, सदाओ अपने घर के विरांडा में होता है, हम पढ़ेंगे भी, सदाओ अपने घर के विरांडा में खड़ा होता है, और वो क्या से island को पूरिया ठक दिया है, बिल्कुल गायब हो गया है, मैं अब आपको एक चीज बता देता हूँ, यह आगे भी आएगी chapter में, देखोई, यह तो यहाँ पे तो भई coast line है, यहाँ पे तो coast है, इसके आगे जाके सुदाओ का घर है, पर यह जो यहाँ पे आप देख रहे यह जो देख रहे हो, और यहाँ पे C है, C से आगे जाते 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 जाते, थोड़ा सा ही आगे समुद्रों को क्रॉस करके एक छोटा island भी है यहाँ पे, यहाँ पे जो भी एक coastline का setup है, और वो island अभी हम देखेंगे, आगे यूज भी होता है, तो क्या होते सदाओ और वो जो फॉग थी पहले तो वो island को भाई कर देती है, और वो फॉग आते आते, बीच को पूरा कवर कर देती है, और फिर house के पास आने लगती हो फॉग, reading around the pines, reading का क्या मतलब होता है, cover, surround, या फिर encircle, मतलब वो जो फॉग है, वो भाई pine trees को भी पूरा उन्होंने घे लिया, उनके चारों लिपट गई और उनको भी छुपाने लग गई, in a few moments, fog would be wrapped about the house too, और कुछ moment में सदाओ को realize हुआ, कि ये पूरे घर को भी wrap कर देगी, fog जो है छुपा देगी, then he would go into the room where Hannah, his wife, would be waiting for him with the two children, और जब ऐसा होगा, तो सदाओ अपना घर के अंदर चला के साथ, उनके दो बच्चे हैं, but at this moment, the door opened and she looked out, a dark woolen hall, पर होता क्या है कि उससे पहले वो खुद जाए, Hannah आती है, भार देखती है, और उसने क्या पहना हुए, एक dark blue woolen hall, over his kimono, kimono क्या होता है, अगर आप शिंशान के fan नहीं हो, तो Japanese culture में, भाई, kimono बहुत पहनी जाती है kimono कुछ ऐसी दिखने वाली dress होती है, और यहाँ पे जो word use किया गया है, hair all, यह क्या होता है, यह kimono के उपर पहने जाने वाले, यह जो यह belt पहनी वी है, basically यह जो belt होती है, इसको hair all कहते हैं, तो वो आती है, उसने अपने kimono के उपर dark blue color का woolen hair all पहना हुआ होता है, अब या वो उसके पास आती है, सदाओ के पास आती है, affectionately, मतलब बहुत प्यार से, मतलब with love, उसके पास आती है, put her arms through his, as he stood, और वो आके इस तरीके से अपने हाथ को, उसके हाथों से, मतलब या वो couple वाली चीज़े यार, जो थोड़ा romantic सा होता है, तो वो थोड़ा वैसा सा हो रहा उसने हाथ डाले, सदाओ के हाथों में, खड़ी होई, smile किया, और कुछ नहीं का, कोज जी हो रहे हैं भाई, थोड़ा सा, बन रहा है उनका mood सा, he had met Hannah in America, अब यहाँ पर दुबारा past की stories बॉली जा रही है, कि वो Hannah से मिला था, अमेरिका में, सदाओ, Hannah से अमेरिका में मिला था, but he had waited to fall in love with her until he was sure she was Japanese, पर भाई Hannah को देखके, इसको मतलब भाई दिल में हलचल मचत हो गई थी, वाइलन बच गए थे, पर उसने उसके साथ, बतलब वो उसके लिए पागल तब तक नहीं हुआ सदाओ, जब तक वो बिल्कुल शौर नहीं हो गया, कि वो Japanese है, Hannah, और मैं आपको ये चीज़ बता दूँ, ऐसा क्यों है, क्योंकि Japanese कल्चर में, आज की भी डेट में, उसके वर्ड वार टू के भी बहुत पहले की कहानी, मतलब जब वो कॉलिज में तो तब की कहानी बताई जा रही है, Japanese कल्चर जो है, वो अपने आपको उसके बहुत सुपीवियर म मतलब Japanese के इलावा किसी और से शादी कभी और किसी कीमत पे नहीं करते, in fact, आज भी भाई, Japan अपने कल्चर को लेके बहुत क्लोज है, और वो अपने कल्चर को बहुत उपर मानते हैं, but मेरा personal opinion मानो तो Japanese वैसे होते बड़ीया लोग है, इनका कल्चर होता बड़ा प्यारा है His father would never have received her unless she had been pure in her race, और मैंने जो अभी बात बताई, वो ही बात लिखी वी है, कि उसके पापा, सदाओ के पापा कभी Hannah को accept नहीं करते हैं, जब तक वो pure in race, मतलब उन्हीं की जात की उन्हीं Japanese ना होती, He wondered often whom he would have married if he had not met Hannah, और वो सोचता है, वो कई बार ही सोचता है बात कि अगर Hannah नहीं मिली होती तो वो किस से शादी करता, और इसने मुझे थोड़ा awe moment लग रही है, कितनी प्यारी बातें करता है, सोचता है वो, And by what luck, he had found her in the most casual way, और मज़े की बात यह है, यहाँ पर लिखावा है, और कितनी किसमत की बात है, कि वो Hannah से बड़े casual way में मिला था, कहाँ पे by chance, literally, literally by chance ही मिला था वो, At an American professor's house, जहाँ पर वो पढ़ा करता था, अमेरिका में, वहाँ पर उनके university के प्रोफेसर के घर में मिलाता सदाओ, Hannah से, The professor and his wife had been kind people, anxious to do something for their new foreign students, तो actual में seen क्या था, जो प्रोफेसर उनकी wife थे, वो बड़े kind, बड़े अच्छे लोग थे, anxious का क्या मतलब है, eagerly, मतलब वो eagerly वो पहला चाहते थे, कि वो अपने foreign students के लिए कुछ करे, and the student, though bored, had accepted their kindness, और होता क्या है, कि वो anxious होते हैं, वो students को कहते ह हैं, भाई, चलो मिलते हैं, हमारे घर आओ, हम बैठेंगे, तो वो students क्या होता है, students all the bored होते हैं, उनके सार, पर फिर भी यार, वो out of courtesy, अपने professors की kindness, accept करते हैं, उनसे मिलने जाते हैं, सदाओ had often told Hannah, how nearly he had not gone to Professor Harley's house that night, और सदाओ, Hannah को कहीं बारी बताता है, कि भाई, बहुत मैं, बस ये मान लो, कि मैं उस दिन Professor, उस राख Professor के घर, बिलकुल बस आने ही नहीं वाला था, बट आ गया किसमस से, the rooms, अब Professor के यहां पर घर का description दिया गया, the rooms were so small, उनके Professor के घर का room ब खाना भी बड़ा बिकार था, the Professor wife so volable, volable का यहां पर क्या मतला, बहुत इतनी बातूनी थी, but he had gone, and there he had found Hannah, a new student, पर वो वहां पर फिर भी चला जाता प्रोफेसर के घर, और उसे वहां कौन मिलती है, Hannah, जो नई student होती है, शायद Hannah उसकी junior थी, first year के admission थी, and had felt he would love her, if it were at possible, at all possible, और उसे लगा, कि वो इसको प्यार करेगा, Hannah से, मतलब fall in love हो जाएगा भाई, अगर possible है, तो, possible यहां पर again वही वाली चीज़, कि अगर Hannah Japanese निकली, तो सिरफ वो उसको, मतलब, एक feeling अपने अंदर develop करने देगा, या होने देगा, तो भाई, अंधा, अंधा, अंधा प्या पहले तो हाथ में हाथ डाल लेती है, और फिर दूसरे हाथ से उसकी आम पकड़ देती है, and was aware of the pleasure it gave him, और उसे, उसे feel होता है, कि वो pleasure, वो खुशी, जो उसे मिलती थी, जब वो इस तरीके से उसका हाथ पकड़ देती थी, even though they had been married years enough to have two children, इसके बावजूद कि उनको उनको नहीं नहीं शादी हुई है, इतने साल होने के बाद भी जब हैना उसका हाथ पकड़ती थी सदाओ का तो उसे बहुत खुशी मिलती थी, यार, oh, oh, moment, for they had not married heedlessly in America, और बात क्या है यहाँ पे कि उन्होंने heedlessly शादी नहीं कर ली थी अमारिका में, heedlessly का क्या मतलब है, without care, मतलब ऐसे नहीं है कि हाँ प्यार हो गया तो शादी कर रहा है, नहीं, हुआ क्या था, they had finished their work at school and had come home to Japan, उन्होंने पहले अपनी पूरी पढ़ाई खतम करी, college की, और, college नहीं का गया, वैसे हाँ, school का गया, but college ही मतलब है, उन्होंने अपने college की पूरी पढ़ाई खतम करी Japan आए, and when his father had seen her, the marriage had been arranged in the old Japanese way, जैर मैं पहली बात बता दू, मेरा slip of tongue बहुत हो रहा है, और मैं, मतलब वैसे मैं video takes में करता हूं, मैं इस time cut करके नहीं कर रहा है, क्योंकि मैं जल्दी video बनानी है, और भाई विश्वास करना, लगातार इतना लंबा बोलके, गला सुक जाता है, तो उन्होंने ऐसा निया, carelessly शादी कर लिया अमेरिका में, उन्होंने पहले school खतम किया, and when his father had seen her marriage, और उसके पापा ने, जब उनकी शादी देखी, had been arranged in the old Japanese way, उन्होंने बिल्कुल इस चीज को make sure किया, कि उनके पापा, उनके parents, मतलब सदाओ के पापा, ये देख ले कि उनकी शादी बिल्कुल proper Japanese way में हो रही है, although Sadao and Hanna had talked everything beforehand, over beforehand, हाला कि Sadao और Hanna ने, इस बारे में कि हम पहले school complete करेंगे, फिर भाई अपना Japan जाएंगे, और बिल्कुल old Japanese way में शादी करेंगे, इस सब के बारे में उन्होंने पहले ही बात कर ली थी आपस में, they were perfectly happy, वो बिल्कुल अपनी शादी से बिल्कुल खुशते, she had, she laid her cheeks against his arms, और फिर वो अपनी cheeks, जो है अपने गालों को जो है, वो उसके, भाई लंबा होगा शायद उससे, तो वो उसके, अपने गालों को, उसकी arms के against the rest पे कर देती है, it was at the moment, that both of them saw something black come out of the mist, भाई उनके romantic moment, अब यहाँ पे खराब होने वाली है, होता क्या है, कि उसी समय, वो देखते हैं, कि कुछ काला काला सा, उस दुहे से निकल के आ रहा है, it was a man, और मज़े की बात क्या होती है, वो एक आदमी था, he was flung up out of the ocean, वो ocean से flung up हुआ, flung up का क्या मतलब है, to throw, मतलब ocean ने उसे बिलकुल throw करा, उस इनसान को, it seemed to his feet, it seemed to his feet by a breaker, breaker क्या होता है, या breaker क्या होता है, देखो breaker होता है, जो ocean होता है, ocean में जब यह ऐसी लहर सी आती है, foam वाली लहर जो होती है, इस foamy लहर को हम breaker कहते हैं, तो क्या होता है, यह पूरी line का दुबारा मतलब देते हैं, he was flung out of the ocean, वो flung होता है, उसे ocean भार फैक देता है, flung, और य और फ्लंग और यह जैसे हम बातों में नहीं कहते हैं हम बात रिपीट कर देते हैं एक बात बोलने के बाद तो ओथर ने इसी तरीके से डैश करा और फिर बोला फैका गया मैं दुबारा बोल देता हूँ ओथर ने कहा लिखा उसे ओशन ने भार फैका फैका इसे लगा तो इस फीट बाया ब्रीकर की उसको ओशन ने फैका अब उसके पैरों के थूँ एक ब्रीकर के द्वारा मतलब हुआ क्या कि उनको वहां खड़े वेते सदा हो रहा है न उन्हों से बाहर, he staggered a few steps, staggered का क्या मतलब है to move और stand unsteadily, मतलब वो move कर रहा था, कुछ उसने कदम धीरे धीरे लटकते वे बड़े, जैसे कि हम यहाँ पे देख भी रहे हैं बड़े pain के साथ उसने थोड़ा सा वो बड़ा, his body outlines again the mist, और उसकी body जो थी, उसकी body outline हो गई, मतलब सिरफ उसकी body के line दिख रही थी, पूरी body भी ने दिख रही थी, सिरफ line दिख रही थी, mist के around, his arms above his head, और उसी दोरान क्या होता है, वो जैसे थोड़े से कदम चलता है, वो गिर जाता है, और गिरते वे क्यार हम जब गिरते हैं, हम अपने arms जो हैं, हम अपने हाथ जो हैं, उनसे head को बचाते हैं, सबसे पहले हम अपने हाथ आगे करके, head को बचाने के लिए गिरते हैं, तो इसी तरीके से, his arm above his head यहां लिखा गया है, कि वो गिरता है, और वो अपने हाथों से, अपने सर को बचाते हुए गिरता है, then he, curled, then the curled mist, hid him again, और जो mist थी, वो उसे दुबारा curled mist, जो है, उसे दुबारा धुआ बिल्कुल छुपा देता है, who is that, Hannah cried, cried को यहां पर मतलब रोने नहीं लग गई, मतलब Hannah एकदम से, amazement में एकदम थोड़ा परिशानों के बोलती, यह कौन था, she dropped Sadao's arm and they both leaned over the railings of the veranda, वो क्या करता है, वो फिर उसका हाथ छोड़ती है सadao का, बिचारा सadao, उसका हाथ छोड़ देती है, और वो दोनों, veranda, veranda क्या होता है, मैं clear कर दूँ, जो घर के पास, अब जैसे आप देख रहे हैं, जो रहीसों के घर होते हैं, उनके घरों के बार, ऐसे ही हाँ पर, जो आप देख रहे हो, यह खाली space होता है, तो वो इस खाली space पे खड़े वे थे, दोनों इतनी देर से अपनी romantic moments ले रहे थे, तो वो इस railing पे, दोनों एकदम से lean against चो जाते हैं, मतलब एकदम जाक के देखने लगते हैं, इस railing के उपर, the man was on his hands and knees, मतलब अब वो दुबारा उस आदमी को देखते हैं, वो अब अपने हातों औ दिखा उने, then they saw him fall on his face and lie there, और फिर वो क्या देखते हैं, वो crawl ring ना भी बंद कर देता है, और अपने मूँ के वल बिल्कुल वहाँ पे लेट जाता है, मतलब उसकी बिल्कुल शायद बिहोश हो गया है, वहाँ पे, a fisherman perhaps, सदाओ said, अभी जैसे हैना ने उपर कहा था, और हा सदाओ एकदम से क्या reply करता है, कि शायद कोई मच हुआ रहा है, सदाओ said, wash from his boat, शायद एक मच हुआ रहा है, जो अपनी boat से गिर के यहाँ पे आ गया है, समुद्र में बिचारा गिरता पड़ता हुआ, he ran quickly down the steps, and behind him, तो होता क्या है, वो अपने घर के सीडियों से फटा- फट उतर के भागता है, and behind him, Hannah came, और उसके पीछे-पीछे, Hannah आती है, हर wide sleeves flying, और उसकी wide sleeves, क्योंकि किमोनों में ऐसा ही होता है, sleeves बहुत हवाइड होती है, और आप देख भी सकते हैं, छोटी सी बच्ची के कैसे किमोनों की, जो sleeves हैं, वो उड़ रही हैं, तो उसकी भी ऐसा Hannah का भी कुछ ऐसा ही scene होता है, तो वो उसके पीछे-पीछे आती है, और उसकी wide sleeves जोती हो, भाई, लहरारी होते हैं हमें, a mile or two away, one, a mile or two away, on either side, there were fishing villages, अब बताया के जाता है, कि भाई, जो सदाओ का घर था, उससे mile or two, मतलब एक-दो mile away, दो fishing, there were fishing villages, वहाँ पे fishing villages थी, मतलब मचुवारों की गाउ थे, but here was only the bare and lonely coast, dangerous with rocks, पर यहाँ पे तो, जोहाँ सदाओ का घर था, वहाँ पे सिरफ एक coast था, एक बिलकुल bare and lonely, बिलकुल अकेला शांत coast था, dangerous with rocks, और वहाँ पे बहुत सारे पत्थर भी थे, जैसे मैंने उपर वाली फोटो में आपको दिखाए था, कि जहाँ पे सदाओ का coast line थी, वहाँ पे उसके घर के पास वाली coast line पे पत्थर भी थे, the surf beyond the beach was spiked with rocks, surf का क्या मतलब होता है, surf होती है, यह white form, अभी मैंने उपर भी दिखाई थी, beach पे जो white form आती है, लहरों की, इनको surf का जाता है, त मतलब पत्थर coast line पे भी थे, सदाओ के घर के पास भी थे, और जहाँ पे surf थी, मतलब जहाँ पे यह form आती थी, वहाँ भी rocks थे बहुत सारे, somehow the man had managed to come through them, he must be badly torn, और किसी तरह वो आदमी जो था, वो उन सब को cross करता करता, सदाओ के घर के पास पहुँच गया, पर वो he must be, वो कहते हैं कि वो जरूर बहुत बुरी तरह टॉन, मतलब उसकी skin जो है, वो जो है बंदा, वो physically बहुत बुरी तरह कट पिट गया होगा, they saw when they come toward him that indeed it was so, और वो जब जाते हैं, उसके पास पहुँचते हैं man के, वो इस चीज़ को realize करते हैं कि हाँ, actual में जो उन्होंने चाता कि वो बुरी तरह कटा-पिटा होगा, वो reality थी, वो ही scene था, the sand on one side of him had already a chain of red soaking through, मतलब क्या है, उस आदमी के side की जो sand थी, वहाँ पे red soaking through, soak करने का क्या मतलब होता है, extremely wet, मतलब जो sand थी, वो बिल्कुल गीली हो गई थी, red से, red का मतलब यहाँ पे blood है, तो मतलब उसक सदाओ exclaimed, सदाओ एकदम बोलता है कि यह भाई, इसको जखम है, बहुत जवरदस, इसको जखम आई वे है, he made haste to the man, haste का क्या मतलब है, hurry, वो भागता-भागता उस आदमी के और पास जाता है, who lay motionless, जो बिल्कुल motionless वहाँ पे पड़ा होता है, his face in the sand, और उसका जो चहर cap होती है, जो sea water से बिल्कुल अच्छे से उसमें भरा होता है, he was in the wet rags of garments, और वो जो लड़का होता है, वो आदमी होता है, वो wet rags, rags भाई, हमने भाई, पुरानी अपनी going places में भी पढ़ा था, rags के बारे में, going places नहीं, sorry, rat trap में, rags मतलब बिल्कुल उसके कपड़े, कट man's head, they saw the face, और वो man's head, जो है, वो मोडते हैं, और वो चहरा देखते हैं, a white man, Hannah whispered, Hannah एकदम, consciously एकदम घबरा के बोलती है, एक white man, एक गोरा इंसान, मतलब क्या है, यह जो इंसान है, यह American है, और मैं आपको बता दूं भाई, world war के time, अगर आपको थोड़ा सा भी history का idea हो, America और Japan की इतनी भीड़ती थी, जितनी इंडिया और पाकिस्तान की नहीं भीड़ती, इतनी जवर्दस भीड़ती थी अमेरिका और Japan की, yes, it was a white man, और क्या आप narrator, यहां पर हमारा author क्या लिखता है, हाँ, वो एक white आदमी था, the wet cap fell away, and there was his wet yellow hairs, जो cap होती है, वो भी गिर जाती ह और इस तरीके से लंबे होते हैं, असा निया कि fancy वाले लंबे है, वो इस तरीके से लंबे है, जैसे कई हफ्तों से काटे ही ना गये हो, and upon his young and tortured face was a rough yellow beard, और उसके young, मतलब वो जो आदमी होता है, वो काफी young होता है, और tortured face, मतलब उसके face पे दिखता है, ऐसे cut word ऐसे पड़े तो यानि उसके golden बाल हैं, और उसकी golden beard दाड़ी थी उसके चहरे पे, he was unconscious and knew nothing that they did for him, वो बिल्कुल unconscious था, और उसे बिल्कुल इस चीज का realization नहीं हो, कि सदाओ है ना ने, क्या किया उसके लिए, या फिर वो कब आये, या क्या कर रहे थे वो, now सदाओ remember the wound, और सदाओ जैसे ह उसका घाओ देखता है, वो एकड़म देखके समझ जाता है, यह किस चीज का घाओ है, अब हमें दिखेगा भी कि सदाओ कितना expert doctor है, हमने देखा भी वो scientist है, बंदा, doctor expert है, and with his expert fingers, he began to search for it, वो अपनी expert fingers से, उसे वो जखम देखता है, उसे समझ में आ जाता है, कि इसका क्य सीन है, इसको किस तरीके की चोट है, और फिर वो expert fingers उसके घाओ पर डालना लगता है, और समझने की कोशिच करता है, कि क्या सीन है, क्या दिक्कत है इसके साथ, वो exact cause जूनता है, blood flowed freshly at his touch, और जैसे ही वो उसके wound को touch करता है, उसका जो blood है, उस wound से एकदम से बहने लगता है बिलकुल fresh blood निकलता है, on the right side of his lower back, सदाओ saw that gun wound had been reopened, और वो क्या देखता है सदाओ, कि उसकी right side, उसकी back, उसकी कमर की right side पे, उसका एक gun का wound था, मतलब उस इनसान को gun लगी भी थी, और मतलब उस पे bullet चलाई गई थी, और वो gun का जो घाओ था, वो खुल गया था, मतलब प हरावा जो था, उसने जो पटी करी थी, वो उतर गई थी, the flesh was blackened with powder, और जो flesh था, उस पटी के जो उतरी वे पटी था, वहाँ पे जो घाओ था, घाओ के, जो आसपास की skin थी, वो black पढ़ गई थी, powder की वज़े से, क्योंकि जो gun पढ़ती है, तो ऐसा होता है, sometimes not many days ago, the man had been shot and had not been tended, मतलब वो अब सोचते हैं, वो speculate करते हैं, कि कुछ दिन पहले, कोई मतलब बहुत दूर की बात नहीं है, सिर्फ कुछ दिन पहले ही, इस इनसान को shot किया गया था, इस पर बंदूग चलाई थी, और इसको tend नहीं किया गया, tend का मतलब है care for or look after, मतलब इसकी किसी ने care नहीं करी, इसके बंदूग लगने के बात, it was bad chance that the rock had struck the wound, और ये तो बहुत, बदकिस्मती की बात थी, कि जो भाई पत्थर था, वो सीधा उसकी जहाँ पे गोली लगी थी, उस जखम पे ही लगा, उस पट्टी पे ही लगा, ओ, how he is bleeding, Hannah whispered again in a solemn voice, अब हैना क्या कहती है, वो कहती है, ओ, देखो यार, किती बुरी तरह खून निकल रहा है, वो whisper करती है, दुबारे इस बात को, in a solemn voice, solemn का क्या मतलब होता है, serious, वो बिल्कुल serious आवाज में ये बात whisper करती है, बोलती है, सदाओ को, the miss screened them now completely, और जो अब धुन्द होती है, वो उन तीनों को बिल्कुल screen कर देती है, मतलब बिल्कुल उनको ढख देती है, and at this time of day, no one came by, और इस time, मतलब रात की बात होती है, ये, इस time तो कोई आता भी नहीं आपे, the fisherman had gone home, and even the chance of beach commerce would have been considered the day at an end, तो अब वो कहते हैं, जो मचुआ रहे हैं, वो तो अब घर चले गए होंगे, और beach commerce कौन होते हैं, a person who walks along a beach looking for valuable interesting items, मतलब वो लोग, जो beach के, भाई, ये, वो लोग होते हैं, इनका काम यही होता है, कि beach पे गुमते हैं, और देखते हैं, कि किसी की valuable item, कुछ सोना होना है, कुछ पैसे तो नहीं रहे गए, तो beach commerce, इस time तो beach commerce भी अपना day, खतम कर चुके होंगे, अब तो उनका भी आने का कोई चांस नहीं था, what shall we do with this man, सदाओ मटर्ड, अब सदाओ अपने मन में बोलता है, कि इसका क्या करें, इसका, इस इंसान का क्या किया जाए, हम इसके साथ क्या करें, but his trained hands seemed of their own will to be doing what they could to stange the fearful bleeding, पर होता क्या है, वो अपने मन में बोलता है, कि क्या करें अभी सादमी के साथ, पर होता क्या है, कि जो सदाओ के trained hand होते हैं, मतलब उसके जो हाथ होते हैं, वो अपनी ऐसा लगता है, कि वो अपनी मरजी से चल रहे हैं, उस इंसान के wound पे, उसके जखमों पे, और वो जो भी कर सकते हैं, वो कर रहे हैं, उसकी stance का, मतलब stop करने का, मतलब उसका खून जो बहर है था, उसको रोकने के लिए, उसके हाथ अपने आप ही चल रहे थे, he packed, he packed the wound with the sea moss that stewed the beach, मतलब क्या है, कि वो उसके जखम को बिलकुल भर देता है, sea moss से, sea moss क्या होती है, sea moss क्या होती है, sea moss के आसपास, मतलब beach के आसपास है, कुछ इस तरीके के घास जोगती है, तो उसके जखम को घास से बर देता है, that stewed, stewed का मतलब क्या है, to cover things scattered, मतलब जो घास थी, वो भाई, beach पे scattered, मतलब इधर उदर valley भी थी, उगी भी थी, वहाँ, beach पे इधर उदर, तो वो घास को तोड़ता है, और उसका wound जो है, बर देता है, the man mourned with pain in his stupor, but he did not awaken, और वो क्या ह होता है, stupor का क्या मतलब होता, a state of near unconsciousness, जो man होता है, वो चीकता है, mourn, मतलब वो अवाज, दर्द से अवाज लगाता है, अपने unconscious, मतलब अपने बेहोशी में अवाज लगाता है, but he did not awaken, पर वो उठता नहीं है, उसकी वज़े से, वो जाग नहीं जाता, the best thing that we could do, would be to put him back in the sea, Sadao said, answering himself, अब वो पहले तो पर अपने आप से बूता है, इसका क्या करें, अब वो फिर अपने आपको ही reply करता है, कि इसके साथ हम best चीज़ यही कर सकते है, कि इसको हम दुबारा समुदर में डाल दे, now that the bleeding was stopped, for the moment, he stood up and dusted the sand from his hands, अब क्योंकि उसकी bleeding रुक चुकी थ था, तो वो खड़ा होता है, और अपने हाथ पे, अपने हाथों को जाड़ता है, डस से, yes, undoubtedly, that would be best, Hannah stayed steadily, steadily का क्या मतलब होता है, तीजी से, तो जैसे ही सदाओ कहता है, थोड़े दीरी अवाज में, कि हम इसे पानी में दुबारा डाल देते हैं, एक दम से Hannah क्या reply करती है, क को देखती है, खड़े-खड़े, अपना सर जुका कि, if we sheltered a white man in our house, we should be arrested, and if we turned him over as a prisoner, he would certainly doubt, सदाओ, सदाओ क्या करता है, कि अगर हमने इसे अपने घर पे लगा, तो हम तो हो जाएंगे, अरेस्ट, हमें, अरेस्ट कर लिया जाएगा, पर अगर हमने इसको as a prisoner, वाफिस भ है, ना क्या कहती है, कि सबसे kind, जो सबसे अच्छी चीज हम कर सकते हैं, इस time हम यही कर सकते हैं, इसको हम दुबारा समुदर में डाल दे, but neither of them moved, पर मजी की बात क्या है, उन दोनों में से कोई नहीं हिलता है, वाँ खड़ी रहते दोनो, they were staring at the curious, sorry, they were staring with a curious repulsion upon the inert figure, repulsion का क् मतलब होता है, repulsion का मतलब होता है, disgust, मतलब वो बड़ी curiosity के साथ उसे देखते हैं, पर वो जो just curiosity के साथ देखते हैं, वो ऐसा नहीं हो तो खुशी की होती है, वो disgust की होती है, मतलब वो बड़ी curious होते हैं कि इसके साथ क्या करें, पर वो disgusted होते हैं, उस white man को देखके, upon the inert body inert मतलब motionless मतलब वो बेहोश आदमी को बड़ी disgust के साथ curiosity के साथ देख रहे होते हैं what is he Hannah whispered Hannah क्या बोलती है कि यह है क्या यह है क्या इंसान there is something about him that looks American अब इस पे सदाव रिप्लाइ करता है कि इसके बारे में कुछ तो ऐसा है मतलब वो थोड़ा sarcastic वे में कह रहे हैं आपे कि इसके बारे में ऐसा तो कुछ है जो लगता है कि अमेरिकन ही है सदाव said he took up he took up the battered cup cap वो उठाता है उसकी cap जो उस आदमी की gap होती है वो बिल्कुल एक धुंदला सा लिखावा होता है a sailor मतलब वो पंडूबी यानि boats चलाने वाला भाई driver था है कुछ भी कहो आप he said from an American warship कहां का sailor था वो एक American warship का warship क्या होती है भाई जो boat होती है जो भाई लडाई जगड़े के लिए जिसमें बहुत सारे हत्यार होते हत्यारों से लिस समुद्र पे लडाई करने वाली warship मतलब boat he spelled it out US Navy वो उसको फिर मतलब ऐसे पढ़ता है एक करके कि उस पे लिखावा था US Navy मतलब US के पानी में लड़ने वाला जवान था वो the man was a prisoner of war यहाँ पे exclamation mark तक लगावाए अगर आप notice करो यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि यह जो आदमी था यह सिरफ एक नॉर्मल American नहीं था यह prisoner of war था prisoner of war कौन होते है जो enemy मतलब क्या है मतलब कि America और जपैन की कोई लड़ाई हुई होगी कुछ time पहले और जपैन ने American इस जो भी sailor था इसको उन्होंने कबजे में ले लिया था prisoner of war वो ही होता है कि जब आपका opponent party आपके किसी इनसान को capture कर ले गिरफतार कर ले उसको कब बंदी मना ले उस इनसान को कहते हैं prisoner of war तो भाई वो भाई बंदी था उनको गिरफतार किया था जैपनीज ने American ने he has escaped Hannah cried softly Hannah एकदम घवरा के हलका से धीरवाज में बोलती है कि यह भागावा prisoner of war है and that is why he is wounded और इसी वज़े से इसके उपर जखम है मतलब सदाओ Hannah के बात पर agree करते हुए tone में क्या कहता है कि हा तभी यह back पर wounded है हुआ क्या कि यह भाग रहा होगा और इसको किसी ने पीछे से गोली चला दी और यह इसकी पीट पर तभी जखम है they hesitated looking at each other then Hannah said with a resolution वो पहले एक दूसरे को देखते है घबराते वे और फिर Hannah के साथ कहती है resolution का मतलब होता है form determination मतलब बिल्कुल determination वाली voice से क्या कहती है come are we able to put him back into C कहती है आओ क्या हम इसको C में वाफिज डाल सकते है if I am able to are you सदाओ सदाओ से क्या बूचता है कि अगर मैं ऐसा कर सकता हूँ या फिर मैं करूँ तो क्या तुम करोगी मेरा हाथ बटाओगी मेरे साथ इसको डालने में मेरी मदद करोगी no Hannah said Hannah उस पर reply क्या कहती है नहीं मैं नहीं but if you can do it alone मैं नहीं कर सकती पर अगर तुम इसको अकेले कर सको थो सदाओ hesitated again सदाओ भी इस तैम hesitate करता है क्यों hesitate करता है वो बताता है क्यों the strange thing is he said वो कहता है कि अजीब बात पता है क्या है that if the man were whole I could turn him over to the police without difficulty कि अगर man whole मतलब ये अगर बिल्कुल ठीक होता तो मैं इसको पुलिस को दे सकता था बिना सोचें समझें बिना किसी परशानी के I care nothing for him he is my enemy वो क्या कहता है कि मैं इसके बारे में मेरे को कोई केर नहीं है ये मेरा दुश्मन है again यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि Japanese और American में कितनी hate थी उस चाहें all Americans are my enemy although America में पढ़ा हुआ है सदाओ पर वो फिर भी क्या कहता है कि सारे Americans मेरे दुश्मन है and he is only a common fellow और ये भी उनी की तरह एक normal आदमी है yes you see how foolish his face is but since he is wounded वो क्या कहता है कि तुम देख रही हो कैसा गंदा सा अजीव सा चाहरा है इसका मतलब वो hate वाली चीज चाहें वो दिखने में smart उपर वो American है इसलिए उनके hate है उनके मन में but since he is wounded पर अब आगे reply का करता है सुदाओ क्या कहता है कि क्योंकि ये इसके जखम ये जखमी है और उसकी बात dot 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 यहां पर signify करती है उसकी बात complete नहीं होती है उसकी बात हैना interrupt करते वे क्या कहती है you also cannot throw him back into the sea उस पे क्या कहती है रहना कि क्योंकि ये जखमी है हदाओ बोल होता है कि क्योंकि ये जखमी है है उसकी बात काटी और बोलती है तुम इसको सी में नहीं डाल सकते क्योंकि ये जखमी है है ये मैं को software बड़ा परिशान कर रहा है बार बार ना या बार बार इसका ये निकले जा रहा है then there is only one thing to do we must carry him into the house तो अब इस पे हैना क्या reply करती है कि अब फिर इस case में हम सिरफ एक ही चीज कर सकते हैं कि हम इसको घर ले चले बट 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 the servants सदाओ inquired पर सदाओ एकदम से पूछता है कि servants का क्या जो हमारे नौकर है वो उनका क्या we must simply tell them that we intend to give him to the police तो वो क्या कहती है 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 इस पर क्या reply करती है कि हमें फिर उनको बस simply हम यह बूल देंगे कि हमारी intention यही है कि हम इसको police में दे देंगे as indeed we must सदाओ और आगे क्या कहती है और actual में हमें यही करना चाहिए सदाओ we must think of the children and your position वो क्या कहती है कि हमें सोचना चाहिए बच्चों के बारे में और तुम्हारी जो reputation है तुम्हारी जो position है it would endanger all of us if we did not give this man over as a prisoner of war हम सब पे यह हम सब को बहुत बड़े खत्रे में ला देगा अगर हम इसको police को ना दे दे ऐसा prisoner of war मतलब हम police को ना इसको पकड़ा दे यह बताते वे कि यह भाई हमारी गिरफ्ट से भागा हुआ prisoner of war मतलब American prisoner है certainly सदाओ agreed और सदाओ इस पर क्या कहता है कि हाँ बिलकु certainly का मतलब होता है बिलकुल I would not think of doing anything else तो उस पर अब सदाओ क्या कहता है उसके आगे कि मैं भी इसके इसके अलावा और कुछ करने की सोच भी नहीं सकता दस agreed together they lifted the man तो इस बात पर वो दोनों आपस में agree करने के बाद वो दोने एक साथ उस man को उठाते हैं he was very light like a fall वो बहुत light weight होता है like a fall fall का होता है क्या होता है bird तो वो बिलकुल light weight होता है bird की तरह that had been half half starved for a long time until it was only feathers and skeletons और वो बिलकुल bird की तरह बिलकुल हलका होता है वो भी वैसे जैसे वो बिलकुल half starved starved का क्या मतलब होता है और यह बहुत बहुत बहतरीन word है starved आप इसको अतने exam में जरूर लिखके आ सकते हो writing section में starved का मतलब होता है बूका कि वो बिलकुल भुकमरा भुकमरी होती है starved का actual मतलब तो वो ऐसा था कि वो बिलकुल bird की तरह हलका था हो उसमें भी ऐसा लग रहा था कि उसको आधा उसको खाये ही नहीं उसने कुछ time से और उसकी body पे सिरफ उसके feathers और skeleton मतलब एक bird की तरह जिसने कुछ भी ना खा या हो बहुत दिनों से और उसकी बस body पे अब सिरफ पंक और हडियां बची हैं so his arms hanging they carried him up to the steps and into the side door of the house तो वो उसकी arms hang क्योंकि मतलब सदाव ने शायद सर से पकड़ रखा था और हमारी हैना ने उसको पैरों से पकड़ रखा था तो उसकी हाथ जो है बेहोशी में लटक र door of the house और वो main door से उसको नहीं लेके जाते भाई जैसे बड़े बड़े घर हैं अमीर लोग हैं तो इनके घर में side door है कुछ इस तरीके का एक दूसरा दरवाजा है side का side door of the house this door opened into a passage और ये जो टब वो डोर खोलते हैं वो एक passage में जाता है passage मतलब कुछ शायद इस तरीके का था कि वो door खोलते हैं वो एक छोटा सा रस्ता होता है और फिर वो room में जाता है तो वो जग खोलते हैं ये passage से निकलते हैं and down the passage they carried the man towards an empty bin room तो वो passage से निकलके उसे man को prisoner of war को खाली bedroom में लेके जाते हैं it had been the bedroom of Sadao's father and since his death it had not been used और ये जो bedroom था इसके बारे में बताय गया है कि ये bedroom Sadao के father का था और जब से वो मरे है तब से बिलकुल भी use में नहीं लिया गया है they laid the man on the deeply matted floor वो उस आदमी को deeply matted मतलब उस floor पे भाई बिलकुल अच्छे से mat एक बिच्छा हुआ था deeply matted मतलब देखो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हों यहाँ table है और side में ये सारा mat है मतलब एक मोटा सा mat था deeply matted floor पे वो उसको रख देते हैं उसकी body को कहां गया अपनी everything here had been Japanese to please the old man और इस room में सब कुछ जो इस room की looks थी वो बिलकुल Japanese थी बिलकुल पूरी संसकारी Japanese थी उस old आदमी को please करने के लिए मतलब वो Japan को लेके उसके पापा बहुत patriotic थे बहुत follow करते थे वो Japanese culture को strict थे वो लेके who would never in his own house sit on a chair or sleep in a foreign bed और वो उसके पापा के बारे में बताया है कि वो ऐसे इनसान थे जो अपने घर में कभी भी एक chair या फिर एक bed पे foreign bed पे कभी जिंदिगी में भी सोचेंगे नहीं सोने का और मैं एक चीज बता दूँ Japanese culture के बारे में अगर अगर आप unaware हो ये जो bed है या फिर ये जो chairs होती है ये western है ये American culture की चीज़े है जपान में भाई अगर आपने देखा हुआ है तो वो सब कुछ जमीन पे ही सोते हैं और जमीन पे ही बैटते हैं Hannah went to the wall cupboard and slid back a door and took out a soft quilt Hannah क्या करती है वो जाती है cupboard के पास cupboard क्या होता है बाई अलमारी जो होती है वो उसका door slid करती है मतलब देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ हमारे तो बाई जो open आगे पीछे करके खोलने वाले gates होते है ये western और इंडियन में हम लोग यूज़ करते है पर Japanese के सारे अलमारी के gate भी और उनके दर्वाजे भी slid वाले होते है जिनको आप ऐसे यूँ side करके खीच के खोल देते हो तो वो जाती है अलमारी का दर्वाजा स्लाइड करके खोलती है और एक soft quilt निकाल लेती है quilt क्या होता है quilt एक जापैन में एक तरीके की रजाई होती है जिसको हजाई की तरह उड़ा जाता है वैसे mostly quilt जो होती हो और हजाई की तरह उड़ने के लिए होती है she hesitated और in fact इसने अभी भी हैना ने उड़ाने के लिए ही निकाली है इस quilt को she hesitated पर वो hesitate करती है क्यों hesitate करती है उसको देने से the quilt was covered with flowers flowered silk and the lining was also pure silk मतलब वो जो quilt होता है उसमें जो flowers बने होते हैं वो pure silk बने होते हैं और वो जो lining होती है lining मतलब जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर stitch की lining है यह भी pure silk की होती है मतलब काफी महंगे और काफी तगड़ी item होती है he is so dirty he murmured in distress मतलब वो कहती है वो ऐसे मन में गुन गुन आते हुए गुस्से से कहती है कि यह क देखता कि वो यह अपने रजाई के चकर में घबरा रही है वो उससे लगता है कि हाँ यह सरफ बोई बोली है कि इतना गंदा है तो सदाव इस पर क्या बोलता है गरी करते हुए कि हाँ इसको दोने की जुरत है सदाव तो अभी उसको देख रहा है ना भी आमारे prisoner of war को if you will fetch hot water I will wash him तो उस पर अब क्या कहता है सदाव फिर उसके बाद कि तुम मेरे को गरम पानी लेओ fetch का मतलब लाना होता है तो तुम मेरे लिए गरम पानी लेके आजो तो मैं इससे साफ कर दूँगा I cannot bear for you to touch him अब इस पर हैना क्या reply करती है कि मैं नहीं जहील सकती कि तुम इसको touch करो इसको छूओ we shall have to tell the servants he is here हमें नौकरों को सबको बताना पड़ेगा कि यह यहां पर है I will tell Yumi now वो कहती है कि मैं अभी जाके Yumi को बता देती हूँ Yumi इनकी एक servant है she can leave the children for a few minutes and she can wash him वो बच्चों को थोड़ी देर के लिए छोड़ देगी और वो साफ कर देगी इसको सदाओ considered for a moment सदाओ उसकी बात को थोड़ी देर के लिए सोचता है let it be so he agreed वो क्या कहता है कि चलो भाई चलो ठीक है ऐसे ही कर लेते हैं you tell Yumi and I will tell the others सदाओ क्या कहता है कि तुम Yumi को बताओ और मैं दूसरों को बतायाता हूँ but the utter pallor of the man unconscious face moved him moved him first to stoop and feel his pulse पर होता क्या है utter pallor utter का क्या मतलब होता absolute मतलब और pallor actually में ये word utter जो होता है वो दूसरे words के साथ use होता है जैसे यार आप कहते हो बिल्कुल यार बिल्कुल पागल पागल भी नहीं बिल्कुल पागल तो ऐसे ही utter pallor pallor का क्या मतलब होता है paleness pale मतलब उसका चहरा बिल्कुल expressionless बिल्कुल सुन पड़ावा था बहुत पूरी तरीके से सुन था तो उसका चहरा ऐसा देखके सदाओ को move करता है मजबूर कर देता है उसका चहरा सदाओ को move करने के लिए पहले तो move करके stoop करता है stoop मतलब उसकी तरफ जुकता है and feel his pulse और उसका हाथ अपने हाथों में लेके उसकी उसकी pulse उसकी beat मतलब देखने की कोशिश करता है नस में कि हाँ खून है या नहीं चल रहा it was faint but it was there वो उसकी नस देखता है हाथ पकड़ के उसकी नस देखता है तो उसकी नस में जो beat होती है heart beat होता है blood का flow होता है वो बहुत fainted होता है मतलब बहुत धीमा होता है पर वो होता है वहाँ पे मतलब ये आदमी अभी जिन्दा है नहीं मरा है he put his hand against the cold man bliss मतलब वो उसकी जो अपना हाथ होता है फिर वो उस cold man मतलब उसकी ठंडी body के उसकी chest पे वो अपना हाथ रखता है the heart was too yet alive उसका जो दिल होता है वो भी जिन्दा है अभी he will die unless he is operated on वो कहता है कि ये मर जाएगा अगर इसका operation नहीं किया the question is whether he will not die anyway पर वो अब इसको क्या कहता है आगे क्या कहता है पर सोचने की बात ये है question इस टाइम ये है कि ये क्या वैसे भी नहीं मरेगा अगर ये operation नहीं किया हमने ये operation हमने कर भी दिया तो क्या करने के बाद भी मरेगा नहीं अगर अभी हम से हमारे हाथों से चलो मैंने इसको जीवन दे दिया तो हैना cried out in fear हैना फिर cry out मतलब वो बोलती है क्या बोलती है डिल से don't try to save him what if he should live हैना के कहती है कि इसको बचाने के कोशिन मत करो क्या होगा अगर ये जिन्दा रह गया या फिर अगर ये बच गया और हम क्या कहेंगे कि यार हमने क्यों इसे बचाए मतलब वो इस sense में कहती है what if he should die सदाव इस पर reply करता है कि क्या होगा अगर ये operation के बिना हमने इसको operate नहीं किया और ये मर गया है यहाँ पे तो सदाव replied मतलब इन दोनों में थोड़ी है मतलब एक uncontinuous सी conversation चल रही है और वो आपस में थोड़ी बहस ही हो रही है तो वो कहता है कि क्या होगा अगर ये मर ही गया तो सदाव replied he stood gazing gazing का मतलब होता है देखना वो खड़ा हो जाता है gazing down at the motionless man वो मतलब खड़े होते वे उस motionless बिहोश आदमी को देखता देखता खड़ा हो जाता है this man must have extraordinary vitality और he would have been dead by no और फिर हमारे author क्या कहते है इसके बारे में कि ये इनसान जरूर बड़ा अच्छी इसकी health थी बड़ी अच्छी physique थी नहीं तो अभी तक तो कोई normal इनसान तो मर चुका होता but then he was very young perhaps not yet 25 पर बात ये थी कि ये इनसान था बड़ा यंग मतलब शायद 25 साल भी नहीं था you mean die from the operation अब अगें वोई वाली चीज़ हुई है भाई सदाओ ने एक बात कही और कई lines बात उसका reply दिखाया गया है तो उपर क्या कहता है कि या अगर मर गया तो और फिर इसने ना क्या reply करता है कि अगर यह मर गया तो और भाई ने अपने इनसान रहे हैं तो सदाव कहते हैं अभी के लिए बहुत बड़ी वीडियो बन चुकी है मैं फटा फट से अप्लोड करने वाला हूँ second part इतने इसको complete करो तुम्हारे पीछे पीछे second part भी इसका आ जाएगा कल सुबह तक तो पक्का complete हो जाएगा यह पूरा chapter मैं रात को भी अप्लोडिंग करूँगा तो अटेंशन नहीं गाइस आप अभी यह complete करो आगे फटावट वीडियो आ रहे हैं बाई एंड बेस्ट आफ लक